अपना हक किससे मांगे? सरकार से मांगे तो मिलता है आश्वासन और न्यायपालिका से मांगते हैं तो मिलती है तारीख, तारीख पे तारीख। दोस्तों ये बन गई है पहेली OROP 2 और PENSION REVISION की पहेली में एक नया ट्विस्ट आया है। और नया क्या ट्विस्ट आया है ये बाद में समझते हैं, पहले इसकी पूरी कहानी सुन लेते हैं। किसी ने कहा ये चुनावी मुद्दा बनेगा, किसी ने कहा सरकार के पास पैसा नहीं है, किसी ने कहा ये कोर्ट के चक्कर कटाएंगे, किसी ने कहा ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर भी डिसोबे कर रही। आखिर सरकार चाहती क्या है? प्रजातंत्र इतना लंगड़ा हो गया है। दोस्तों जैसा हम सभी जानते हैं, लंबे लंबे समय की लड़ाई, लंबे समय का स्ट्रगल करने के बाद OROP 2 नहीं मिला, बट PENSION REVISION के लिए माननीय ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था कि 16 मार्च के बाद अगले जो 3 महीने उसके अंदर सभी की PENSION REVISION करना है, यानी लास्ट डेट थी 16 जून 2022। सरकार ने बहुत पैसे का अनाउंसमेंट किया, फिर एक खेल खेला कि कोर्ट में एक अपील डाली कि उन्हें 3 महीना इस काम के लिए और चाहिए, और जो वो 3 महीना खत्म होते हैं 16 सितंबर 2022, और 16 सितंबर के लिए सिर्फ 8 दिन बाकी हैं। लेकिन अभी माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इसकी हेयरिंग होगी 12 सितंबर 2022, यानी आज 4 दिन बाद। और 12 सितंबर 2022 को क्या निर्णय हो सकता है, इसकी बहुत सारी बातचीत आप मेरे बगल में आप सुन सकते हो, पढ़ सकते हो। उसमें लिखा है सीधा सीधा ये कौन सा गेम है, ये कौन सा प्रजातंत्र है। अब क्या कोर्ट में इतनी ताकत नहीं रही कि सरकार से अपनी बात को मनवा ले, फिर आखिर हम न्याय के लिए जाएंगे कहां? यानी 12 तारीख के लॉजिक पे बहुत सारे ट्वीट्स लिखे हुए हैं, उसमें बात किया हुआ है कि गवर्नमेंट ऑफ india को 12 तारीख को कोर्ट क्या आदेश देगा, क्या 3 महीने और बढ़ेगा, यानी अगले 3 महीने के लिए और जाएगा, या ये 12 तारीख को कहा जाएगा कि आपका जो पिछले 3 महीने की हेयरिंग थी ये 16 को खत्म हो रही है, 16 के बाद आपको क्या लिमिट दी जाती है उसके बाद आप इंप्लीमेंट करिए। कौन सा सख्त हुक्म मिलेगा सरकार को, कौन सा सख्त हुक्म मिलेगा एमओडी को, ताकि बहुत सारे लाखों पेंशनर्स हैं जिसका इंतजार कर रहे हैं कि उनकी पेंशन में संशोधन होना है, उनको ARREAR मिलना है। बहुत सारी फेक न्यूज, बहुत सारा कंफ्यूजन क्रिएट होता जा रहा है, लेकिन गवर्नमेंट अपने इस मामले को सिर्फ लोकसभा या राज्यसभा में ये कह करके टाल गई कि मैंने आदेश दिया है, डिफेंस सेक्रेटरीज को आदेश मिल चुके हैं और बाकी आ, ये AWS के सेक्रेटरी को मिल चुके हैं, लेकिन ये अभी तक इंप्लीमेंट नहीं हुआ। जैसा कि सबको पता है कि दोनों सेक्रेटरी एक रिटायर्ड हो चुके हैं, एक रिटायर्ड इसी महीने हो रहे हैं। आखिर इंप्लीमेंट होगा कब, ये पता चलेगा 12 सितंबर 2022, और 12 सितंबर 2022 के दिन है 4, हमें करना होगा इंतजार। धन्यवाद दोस्तों।